So hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों ये है लास्ट समय Indian coast guard and Indian navy का। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में आज मैं मेडिकल रिलेटेड कुछ पॉइंट बताने वाला हूँ जो कि आपको फाइनल मेडिकल में कुछ हेल्प करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर आप चैनल पर नया हो तो कर लेना चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक बटन को ज़रूर दबाना, क्योंकि जब आप लाइक कर देते तो मुझे लगता है कि आप लोग मेरी वीडियो को पूरा देख रहे हैं एंड आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है, ठीक है। तो सबसे पहले जाने से पहले इन बातों को ध्यान में रखना है आप लोगों को, जो जो मैं बता रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि किस प्रकार से मेडिकल होता है और मेडिकल से आउट होने से कैसे बचा जा सकता है, ये भी मैं आपको बता दूँगा यहीं पे, ठीक है। और लगभग मैं आपको बेसिक जानकारी देनी है जो आप वहाँ पे जाएंगे तो आप वहाँ पे आउट ना हो सकें, ठीक है। छोटी मोटी गलती से वहाँ पे आउट कर दिए जाते हैं और जैसे भारी किसी पे गलती होती है, मेरा मानना यह है कि आप लोगों से ज़्यादा ज़्यादा मिस्टेक होती है अगर, तो वहाँ पे आउट नहीं किया जाता है, पर छोटी सी गलती से आपको आउट कर दिया जाता है। तो उस गलती से हम लोगों को कैसे बचना है वो इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा, ठीक है। और जाने से पहले क्या सर प्री मेडिकल करा लें या ना करा लें, अभी भी कन्फ्यूज़न में कई बच्चे होंगे कि सर जाने से पहले प्री मेडिकल करा लें या ना करा लें। तो सबसे पहले मैं प्री मेडिकल के बारे में ही बात कर लेता हूँ आप लोगों से। देखो, जैसे आपको पता है कि मेरे शरीर में कोई भी दिक्कत नहीं है तो आप प्री मेडिकल बिल्कुल भी मत कराइएगा, ठीक है। अगर आप लोग जैसे कुछ कैंडिडेट ऐसे होंगे कि प्री मेडिकल करा लिया होगा और कुछ कैंडिडेट ऐसे होंगे जिन्होंने अभी तक प्री मेडिकल नहीं कराया है। तो फ्रेंड्स जिन लोगों ने करा लिया है तो एक बात होती है प्री मेडिकल कराने से कि आप लोग पॉजिटिव हो जाते हैं, ठीक है। जैसे आप लोगों को कोई मिस्टेक नहीं निकलती है तो आप लोग पॉजिटिव हो जाते हैं कि हाँ अब मेरा जो फाइनल मेडिकल है वो मैं फाइनल मेडिकल से आउट नहीं होऊंगा। तो आप लोग ऐसा करिए कि आप लोग जो जो जा रहा है कैंडिडेट I N S का, वो एक बार प्री मेडिकल करा लीजिए। आपकी छोटी मोटी अगर मिस्टेक होगी तो जो डॉक्टर डॉक्टर होते हैं वो आपको बता देंगे कि किस प्रकार से सही करना है, जल्दी से जल्दी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और यही मतलब होता है कि प्री मेडिकल करा लेने का, जिससे आपको छोटी मोटी जो गलती होती है या छोटी मोटी जो मिस्टेक होती है वो आपको पता चल जाती है और आप उस चीज़ पर कमांड कसते हैं जिससे वो सही हो जाती है जल्दी से जल्दी, ठीक है। तो प्री मेडिकल कराने का यही कारण होता है कि आप लोगों को पता चल जाए कि मेरे अंदर क्या प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम नहीं है, वहाँ से क्या आउट कर दिया जाएगा। तो यहाँ से आप लोग पॉजिटिव होकर जाइएगा, आप यहाँ से प्री मेडिकल करा लीजिएगा, अभी नहीं कराया है। देखो आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में अगर आपका मेडिकल नहीं होता है तो आप प्राइवेट हॉस्पिटल में भी करा सकते हैं, क्योंकि प्राइवेट हॉस्पिटल में आपको इसकी जो रिपोर्ट है वो जल्दी मिल जाएगी, ठीक है। तो आप लोग गवर्नमेंट हॉस्पिटल के चक्कर में मत रहिएगा, प्राइवेट हॉस्पिटल में करा लीजिएगा, जिससे आप लोगों को जल्दी से जल्दी आपका पता चल सके कि आप पता चल सके कि आपके शरीर में क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है। तो बात करते हैं पांच उन पॉइंट की जो आप लोगों को आउट कर सकते हैं इंडियन I N S Chilka से। फ्रेंड्स वो पांच पॉइंट बहुत समझ लीजिए कि आप लोगों के लिए जो मैं पाँच पॉइंट बताने जा रहा हूँ, वो अगर आपने आपके शरीर में वो दिक्कत नहीं है तो आप समझिएगा कि आप लोगों को कोई आउट नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले किसकी बात करते हैं? सबसे पहले बात करते हैं फ्लैट फुट की, जो कि बहुत अच्छा पॉइंट रहता है उन लोगों के लिए। तो फ्लैट फुट को रखते हैं अभी साइड में। सबसे पहले बात कर लेते हैं हेयर कट की। देखो भाई, आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को वहाँ पे जो आपके प्रोफेसर होंगे या ऑफिसर होंगे या आपसे सीनियर होंगे, आपको उन्हें इम्प्रेसिव करना है। इम्प्रेसिव कैसे करना है भाई? वहाँ से जाके तो आप डायरेक्ट उनसे बात नहीं करने लगोगे, आपको वहाँ पे इम्प्रेस करना जाकर कैसे करना है, आप लोग अपने बेल्ट मेंटेन होके जाइएगा, आपके कपड़े अच्छे होने चाहिए, ज़्यादा फैशन वाले कपड़े नहीं होने चाहिए, नॉर्मल कपड़े होने चाहिए। उसके बाद आपके हेयर कटे होने चाहिए, ठीक है। आर्मी आर्मी लेवल से जो होते हैं हेयर कटिंग होते हैं, ठीक है, वो कटे होने चाहिए। उसके बाद उसके बाद आपके नाखून कटे होने चाहिए और दाढ़ी आड़ी ज़्यादा नहीं होती है जो बड़े बड़े कर लेते हैं लोग, लड़के होते हैं वो बड़ी बड़ी कर लेते हैं, वो आपकी बिल्कुल छोटी होनी चाहिए, मतलब वेल मेंटेन, जो कि आर्मी में होता है। आपको पता है कि आज आर्मी में बिल्कुल जो दाढ़ी होती है वो बिल्कुल क्लीन शेप होती है। तो ये वहाँ पे इम्प्रेशन कर सकता है आपको कि वो किस प्रकार से आपको डील करते हैं, ठीक है। तो आप लोग वेल मेंटेन होके जाइएगा वहाँ से। उसके बाद ईयर वैक्स, मोस्ट मोस्टली लड़कों को प्रॉब्लम होती है ईयर वैक्स की, तो आप लोग ईयर वैक्स ज़रूर निकलवा के जाइएगा यहाँ से, ईयर वैक्स, ठीक है। उसके बाद तीसरा पॉइंट आपका है टार्टर, जो दांतों में आपकी गंदगी लग जाती है, पीलापन हो जाता है, आपको उसे हटवा के यहाँ से जाना है। कोई भी डॉक्टर या डेंटलिस्ट जो होता है वो हटा देगा, ठीक है। तो आप लोग वहाँ क्लीन बिल्कुल, क्या स्टार्टिंग में बोल दिया है, वेल मेंटेन होके जाइएगा वहाँ से। थोड़ा सा भी मिस्टेक हुआ फ्रेंड्स, आप लोग क्या होते हैं कि मतलब ओवर कॉन्फिडेंस में चले जाते हैं वहाँ पे। सबसे पहले आपको घबराना नहीं है, मेडिकल नॉर्मल होता है, नॉर्मल होता है, आपको वो नहीं, ए, आप लोग वहाँ से जाएंगे ऐसा नहीं होगा कि आप लोगों को वो डांटने लगेंगे, ऐसा कुछ नहीं, बिल्कुल नॉर्मली फ्रेंड फ्रेंडली आपसे वो बिहेव करेंगे। तो आप, आप लोग जाइएगा, बिल्कुल नो टेंशन होके जाइएगा, बस जो जो मैं बता रहा हूँ उन उन चीज़ों को फॉलो करिएगा, ठीक है। और उसके बाद ईयर वैक्स निकलवा लेना, ठीक है। और कपड़ों को वेल मेंटेन होके पहनना, जैसे कोई ज़्यादा कपड़े जो होते हैं लूज़ पहन लेता है, कोई टाइट पहन लेता है, वो नहीं, यार नॉर्मली पहनना है। जिस प्रकार से आप वहाँ से आएंगे आप लोगों को कंफर्ट होना चाहिए, उतने उस हिसाब से कपड़े आपको पहनना है। उसके बाद फ्लैट फुट प्रॉब्लम होती है। फ्लैट फुट प्रॉब्लम में कैंडिडेट भाई फ्लैट फुट प्रॉब्लम एक प्रॉब्लम है और वहाँ से कैंडिडेट आउट हो जाते हैं। अगर आप जल्दी जल्दी सही कर सकते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन अब टाइम नहीं बचा हुआ है। इससे पहले भी मैंने वीडियो बता दिया, बना दिया था और बता दिया था किस प्रकार से आपको फ्लैट फुट को दूर करना है, ठीक है। तो वीडियो आप पूरी देख लेना, वो वाली मैंने आप फुल डिटेल में बताया है कि किस प्रकार से फ्लैट फुट होता है। बहुत सारी डिवाइस आती हैं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर, आप बाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है आपका नौकरी प्रॉब्लम। नौकरी प्रॉब्लम को मैंने बताया था कि एक मंथ लगेगा, आप तकिया बीच में बांधिएगा, पैरों के बीच में तकिया बांधिएगा, आपका नौकरी प्रॉब्लम सही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो हाथों का चिपकना होता है, हाथों का टेढ़ापन होता है, उसमें भी मैंने बताया था कि आप लोग तकिया को बांधिएगा, ठीक है। और eye problem, eye distance check होता है वहाँ पे, नॉर्मली होता है, सब लोग वहाँ पे पास हो जाते हैं। आई वाले में कोई प्रॉब्लम नहीं रहता है, प्रॉब्लम रहता है आपका फ्लैट फुट, नॉकनी एंड जो एंगल होता है, कैरी एंगल, उसमें प्रॉब्लम रहता है कैंडिडेट को, ठीक है। उसके बाद सभी आप डॉक्यूमेंट आपके अपने एकदम अच्छी तरह से वेल मेंटेन करके जाइएगा कि एक फ़ाइल में आप लोग तो लगा लीजिएगा, एक फ़ाइल से अच्छी तरीके से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। और जितने भी डॉक्यूमेंट है आपके, अभी तक आपके पास जितने भी डॉक्यूमेंट, सब डॉक्यूमेंट लेके जाइएगा। और आपके पास स्टेज थर्ड का एडमिट कार्ड भी आ गया होगा, उसके नीचे इंस्ट्रक्शन लिखा होगा डॉक्यूमेंट से रिलेटेड, उसे आप लोग पूरा पूरा पढ़ लीजिएगा, आपका हो जाएगा, ठीक है। तो ये पॉइंट से बचना जो जो मैंने बता दिया और वैसे फुली मेडिकल आपका चेक होता है, थोड़ा सा मिस्टेक तो आप बाहर हो सकते हैं, ठीक है। तो मैंने अभी बेसिक जानकारी दे दी है और अगर आपको फुल जानकारी चाहिए तो बहुत सारी मैंने मेडिकल से रिलेटेड वीडियो बना दिया है, तो आप लोग देख लीजिए जाके, ठीक है। और बेट बेट की बात करते हैं तो बेट नॉर्मली बच्चे बेट में आउट नहीं होते हैं, ठीक है। बेट में नॉर्मली बच्चे आउट नहीं होते हैं क्योंकि बेट का कैंडिडेट बढ़ा के जाते हैं, जिसका नहीं बढ़ता है उसको भी ले लेते हैं वो लोग, ठीक है। तो अब बात बात आती है क्वारंटीन होगा, तो फ्रेंड्स इस बार भी चौदह दिन का क्वारंटीन होने वाला है आपका, तो आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है। चौदह दिन का आपका क्वारंटीन वहाँ पे होगा, ठीक है। आप क्वारंटीन किस प्रकार से होगा, सबसे पहले आप जाएँगे वहाँ से, आप वहाँ पे आपकी रिपोर्टिंग होगी, रिपोर्टिंग के बाद आपका डीवी यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बहुत हार्ड होगा, अगर थोड़ी सी मिस्टेक आपको आउट कर दिया जाएगा। और इससे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से बचने के लिए भी मैंने एक वीडियो बना दिया था कि किस प्रकार से जैसे कुछ प्रॉब्लम हुआ है तो आप लोगों को किस प्रकार से सही कराना है, और एफिडेविट एफिडेविट के बारे में मैंने बताया था, वो बनवा लेना। बेसिकली आप पॉजिटिव होकर जाइएगा, यहाँ से आपको हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जब जाएँगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद में आपको चौदह दिन का क्वारंटाइन, सबसे पहले आपको अलॉट किया जाएगा कि आप आ, किस, क्या बोलते हैं उसका नाम नहीं याद आ रहा है, ठीक है, आ, आ, किस उसमें जाएंगे, अब उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, सॉरी उसके लिए, ठीक है। तो वहाँ पे आपको अलॉट कर दिया जाएगा। आ, फिर आप चौदह दिन के लिए क्वारंटीन हो जाएंगे। क्वारंटीन होने के बाद में आपका फाइनल मेडिकल होगा। फाइनल मेडिकल होने के बाद में जब अगर आप पास हो जाते हैं तब आपको फाइनल ज्वाइनिंग वहाँ पे दे दिया जाएगा, ट्रेनिंग के लिए आप कंपलसरी हो जाएंगे, ठीक है। तो ये था पाँच पॉइंट, पाँच पॉइंट से ज़्यादा ही मैंने पॉइंट बता दिया। आप लोगों को बेसिक जानकारी चाहिए थी क्योंकि टाइम बचा है बहुत कम, आप लोगों को पॉजिटिव करना था, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है। और कुछ भी अगर आपको डाउट लगता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। और मेरा एक telegram group है, नहीं ज्वाइन किया है तो लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं और मुझसे साधारणतः बात कर सकते हैं, ठीक है। और मेरा एक जीमेल आईडी भी है, अगर आपने नहीं उस पर मैसेज किया है तो प्लीज़ मैसेज कर दीजिए। आप, आपका जो मैसेज है और जो आपका क्वेश्चन रहता है उसे, उससे उस क्वेश्चन का मैं रिप्लाई आंसर के थ्रू दे दूँगा, यानी जीमेल के थ्रू दे दूँगा। तो आप लोग आराम से जाइएगा, कोई भी डाउट हो मुझसे पूछ लेना, क्योंकि मैं वहाँ से वापस आया हूँ, फाइनल मेडिकल आउट हूँ, तो इसलिए मुझे पता है कि किस प्रकार से वहाँ पे लड़कों को प्रॉब्लम होता है। और सबसे पहली बात ये, आप लोग घबराइए मत। देखो सबसे पहले वहाँ पे आपको घबराना एक नाजुक सी चीज़ें, घबरा जाते हैं कैंडिडेट। वहाँ पे भाई बहुत फ्रेंडली व्यवहार करते हैं, ठीक है। आप लोग कोई टेंशन नहीं, जिस प्रकार से आप मुझसे बात करते हैं, अपने फ्रेंड से बात करते हैं, उसी प्रकार से आप उनसे बात करिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो अगर कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन इसीलिए बनाया जाता है, तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और जाते जाते यही कहूँगा, एक लाइक कर देना, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब, क्योंकि सबसे पहले आपको अपडेट मिल जाता है। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।